बुक्स ताट स्पीक में आप सभी का स्वागत है आखिरकार सीमा के स्कूल में भी अब एक पुस्तकाले होगा लेकिन उन्हें अभी भी किताबे खरीदने के लिए 40 प्रतिशत पैसे की और जरुरत है सीमा और उसके सहपाथी पुस्तकाले के लिए धन जुटाते है और प्रतिशत करना सीखते है आईए इस कार्य में उनके साथ जुड़े कहानी का शीर्शक है नया पुस्तकाले ओरिजनल स्टोरी लाइबरी स्टोरी बाई प्रतम बुक्स कहानी लिखी है अनिता मूर्ती चित्रांकन दिपंजन दत्ता चौधरी कहानी का अनुवाद विभा लोहानी कहानी सुना रही है असावरी दोशी सीमा आज बहुत उच्साहित है आखिरकार उसके स्कूल में भी अब पुस्तकाले होगा हमने 60 प्रतिशत पूंजी इकठी कर ली है लेकिन 40 प्रतिशत अभी बाकी है गणित पढ़ाने वाली लीला मैडम ने सीमा और उसके साथियों को बताया लीला मैडम ने हाल ही में बच्चों को प्रतिशत के बारे में पढ़ाना शुरू किया था प्रतिशत यानि की percentage 40 प्रतिशत का क्या मतलब होता है मैडम? सीमा ने पूछा इसका मतलब होता है 100 में से 40 मैडम ये हिसाब कैसे लगाएंगे कि 40 प्रतिशत में कितने पैसे होते है? मीरा ने पूछा लीला मैडम ने उन्हें बताया कि लाइबरी बनाने के लिए 5000 रुपेए चाहिए तो 5000 यहां 100 प्रतिशत है अब बताओ 5000 में कितने 100 हुए? लीला मैडम ने पूछा 500 सीमा ने तुरंट जवाब दिया यानि कि 5000 को अगर हम 100 से डिवाइड करे तो हमें जवाब मिलता है 50 बच्चों ने समुह बनाकर गुणा करना शुरू किया कि उन्हें और कितने पैसे जुटाने होंगे? अगर हम पच्चास सो के हर सो में से 40 ले तो हमें मिलता है 50 गुणा 40 मतलब 2000 तो अब हमें 2000 रुपयों की ज़रूरत है सीमा ने कहा यानि कि 100 का 40 प्रतिशत होता है 40 और 5000 का 40 प्रतिशत है 2000 सीमा और उसके साथियों ने एक योजना बनाई उन्होंने अगले दिन घर से बना नाश्ता लाकर टिफिन टाइम में बेचने का फैसला किया मीरा समोसा लाएगी जयन्त भेल लाएगा प्रिया ने कहा वो चाट लाएगी और सीमा ने इडली लाने का प्रस्ताव रखा अगले दिन बच्चों ने अपने कमाएं सारे पैसे लीला मैडम को दिए क्या पुस्तकाले से हम भी कुछ किताबे चुन सकते हैं? सीमा ने पूछा बिलकुल लीला मैडम मुस्कुरा दी कैसी लगी कहानी? और ऐसी बहुत सारी कहानिया सुनने के लिए Books That Speak ये हमारे चैनल पर आप जरूर आईएगा YouTube पर और अलग-अलग podcasting channels पर तो मिलते हैं फिर धन्यवाद, बाई बाई